माननीय सदस्य श्री संजय अवस्थी जी।
माननीय अध्यक्ष महोदय, माननीय राज्यपाल महोदय के अभिभाषण पर मेरे साथी सदस्य श्री संजय रतन जी ने जो प्रस्ताव लाया है, उस पर चर्चा हो रही है और इस चर्चा में मैं भाग लेने के लिए खड़ा हुआ हूँ। मैं अपनी बात शुरू करूँगा। ये जो दस्तावेज माननीय राज्यपाल ने सदन के समक्ष रखा है, चौदह महीने प्रदेश की सरकार क्या उपलब्धियाँ रही, उन बातों का विस्तार पूर्वक जिक्र इसमें किया। सरकार बनने के पहले दिन से माननीय मुख्यमंत्री द्वारा शपथ लेने के बाद जो मानवता का संदेश देकर व्यवस्था परिवर्तन करते हुए इस एक वर्ष में प्रदेश को आत्मनिर्भर और स्वावलंबी बनाने की ओर अग्रसर ये निचोड़ इस दस्तावेज का है, ये मैं कहना चाहूँ। और इस बात को समझने के लिए मैं अपने विपक्षी साथियों से भी ये कहना चाहूँगा कि अपने जो आपने जो ये विपक्ष का जो चश्मा पहना है, इसको आपको उतारना पड़ेगा। राजनीतिक मजबूरियाँ हैं आपकी कि इसमें जो बातें लिखी गई हैं, जो उपलब्धियों की बात की गई है, उस पर किसी ने भी टिप्पणी नहीं की, उसको किसी ने भी नहीं स्वीकारा। और इधर उधर की बातें करते हुए सिर्फ दो तीन बातों पर आप फोकस रहे। दस गारंटी योजनाओं को लेकर सभी वक्ताओं ने, सभी मेरे विपक्ष के साथियों ने तंज कसे, लेकिन इस बात को नहीं स्वीकारा कि इस एक वर्ष में एक ऐसे प्रदेश में सरकार बनी, किन परिस्थितियों में बनी, नब्बे हजार करोड़ रुपए का ऋण जिस सरकार में पहले दिन विरासत के रूप में मिला हो और फिर अचानक आई प्राकृतिक आपदा की वजह से बारह हजार करोड़ रुपए का जो नुकसान प्रदेश सरकार को, पूरे प्रदेश को झेलना पड़ा हो, उसके बावजूद अपने नेतृत्व कुशलता से माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने जिस तरह से इस आपदा का सामना किया, आपदा कार्य जो राहत कार्य था उसको मॉनिटर करते हुए अग्रणी रूप से जो है इस आपदा राहत कार्य का नेतृत्व किया। मैं धन्यवाद करना चाहूँगा माननीय मुख्यमंत्री जी सहित सभी मंत्री गण का और सभी विधायकों का, जिन्होंने इस आपदा की घड़ी में एकजुट होकर है इसका सामना किया। आज हम उससे आगे बढ़ चुके हैं। लेकिन दुख का विषय भी यह है कि जो विपक्ष के साथियों को जो अपनी भूमिका निभानी चाहिए थी, उसमें वो नाकाम रहे और उन नाकामियों में के ऊपर जो पर्दा डालने की कोशिश करते हुए विषय से भटकाने का प्रयास करने लगे। आपका फर्ज था कि केंद्र में जाते, केंद्र सरकार के पास जाते, माननीय प्रधानमंत्री जी से आग्रह करते कि क्योंकि ये प्रदेश सबका है, लेकिन इस बात का जिक्र किसी ने भी अपने संबोधन में नहीं किया। दस गारंटी योजनाओं में से इन परिस्थितियों के बावजूद माननीय मुख्यमंत्री जी सहित प्रदेश सरकार ने तीन गारंटियों को पूरा कर दिया है और चौथी गारंटी जो कि पंद्रह सौ रुपए महिलाओं को जो हम मिलना है हर महीने, जो गारंटी योजना में हमने माना था, उसको 24 फरवरी को माननीय मुख्यमंत्री जी लाहौल स्पीति से शुरुआत करने जा रहे हैं। इस बात का जिक्र किसी ने भी नहीं किया। बहुत सी बातें जो मैं यहाँ पर रिपीट नहीं करूँगा क्योंकि सभी बिंदुओं पर चर्चा हो चुकी है, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि आपको इस बात को स्वीकारना चाहिए था।
अवस्थी जी एक मिनट बैठिए जरा। अभी जो मेरे पास नाम है, लगभग चार सामान्य सदस्यों के नाम हैं। मेरे ख्याल निक्का जी तो है नहीं, और रीना कश्यप जी हैं, और प्रकाश राणा जी हैं, जीत कटवाल जी हैं, और इधर से नीरज नैयर। तो चार मान्य सदस्य बोलेंगे, फिर माननीय मुख्यमंत्री जी जवाब देंगे। तो इसका मतलब ये है कि 10-10 मिनट भी अगर आप लें तो 40 मिनट तो ये होते हैं, तो एक घंटा माननीय मुख्यमंत्री जवाब देंगे। तो अगर आप सबकी इजाज़त है तो इसको सात बजे तक बढ़ा दें। मैं यही रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। अगर इसमें से अब बजट में तो पूरा टाइम है, चार दिन का है पूरा, फोर डेज।
मान्य मान्य हर्षवर्धन चौहान जी का माइक ऑन करें।
सर मैंने तो रिक्वेस्ट किया था कि अगर रिड्यूस करके कर ले, क्योंकि सीएम साहब ने भी जाना है, उनकी भी अपॉइंटमेंट है। मैं तो रिड्यूस किया था कि आप कर लो, तो देख लो आपके पास तो बजट पे चार दिन डिस्कशन है, तीन दिन आपके पास कट मोशन, तो तीन दिन आपके पास पूरे आपके ही कट मोशन लगने हैं। आप देख लो सर, अगर पॉसिबल हो तो यू कैन रिड्यूस, बाकी तो सर इट इज़ सर सात बजे कर ले, ठीक है सर, हमें तो कोई एतराज़ नहीं है। सात बजे
चलिए, अब इस मान्य सदन की बैठक सात बजे तक बढ़ाई जाती है। मान्य Sanjay Awasthi ji, be very short and brief now please. दस दस मिनट बोले और सबका टाइम हो जाएगा।
दस गारंटी, जो दस गारंटी योजना जो हमने जो घोषणा पत्र चुनाव पूर्व हमने रखा था, उसकी बात
ऑपोजिशन के नौ बोले, यहाँ से छह। उधर भी वही बोला जा रहा है जो पिछले छह महीने से।
मैं सिर्फ अपने विपक्ष के साथियों को याद दिलाना चाह रहा हूं कि जो दस गारंटी योजनाओं पे सभी ने बोला, अच्छा रहता यदि आप उस गारंटी की भी बात करते जो यशस्वी प्रधानमंत्री ने पूर्व में इस देश के समक्ष जो रखी थी, और उन्होंने कहा था कि हर देशवासी के अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए जो है वो आएंगे। ये ये रिकॉर्डिंग है और पूरे देश ने इसको सुना है।
तो बोलने दो, बोलने दो, बोलने please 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 allow him to speak. No no interruption, nothing will go on record except Sanjay Awasthi statement.
ये इससे इससे इसके अलावा इसके इसके अलावा जहां पैसे की बात करी, उसके साथ साथ ही हमारे जो शिक्षित युवा बेरोजगार हैं उनसे भी ये कहा था कि दो करोड़ शिक्षित युवाओं को जो है रोजगार दिया जाए।
बैठिए बैठिए हंसराज जी, बैठिए बैठिए, सुन लीजिए तो कोई बात नहीं, जवाब दे देना आपने।
नहीं, सालाना की बात, साला सालाना की बात कही, सालाना की बात कही थी, सा, सालाना की बात कही थी।
Please please please, no interruption please.
आज आज अगर आप इस बात की भी चर्चा करते तो मैं समझता हूं कि एक बहुत अच्छा बैलेंस बनता और सब जनता भी इस बात को सुनती। लेकिन जहां आपदा की घड़ी में आप प्रदेश सरकार के हक को भी मांग नहीं सके, अधिकार का की सुरक्षा नहीं कर सके, आपसे किसी बात की जो है अपेक्षा नहीं की जा सकती, ये मैं कहना चाहूं। इस दस्तावेज में प्रदेश सरकार, प्रदेश माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में बहुत से अच्छे फैसले हुए। जब भी कहीं पर किसी भी संस्था में या सरकार में जो नेतृत्व करते हैं मुख्यमंत्री महोदय, सभी का आप अपना विजन होता है, आप अपना एक रोड मैप होता है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने यह संकल्प लिया था कि प्रदेश में जब सरकार बनेगी तो भ्रष्टाचार मुक्त सरकार बनाएगी, जीरो टॉलरेंस होगा करप्शन के प्रति, और इस बात को चरितार्थ किया। पाँच साल की जो प्रदेश में फैली हुई अव्यवस्था को व्यवस्थित करने में वक्त तो लगता है। और मैं ये भी आपको याद दिलाना चाहूँगा कि ये जो जनादेश प्रदेश सरकार को मिला है, पाँच वर्ष के लिए मिला। इंतजार, इंतजार कीजिए, हर गारंटी योजनाओं को चरणबद्ध तरीके से पूरा किया जाएगा। हमारी जवाबदेही प्रदेश की जनता के प्रति है और हम सक्षम हैं अपनी बातों को पूरा करने में। और एक साल का जो ये दस्तावेज जो आपने पढ़ा, उन बातों को पढ़िए जो एक वर्ष की उपलब्धियाँ इसमें लिखी। आप पढ़िए, चश्मा बदलना पड़ेगा, सिर्फ चश्मा बदलना पड़ेगा, आप पढ़िए। शिक्षा, शिक्षा, शिक्षा के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में अभूतपूर्व बदलाव है। आज आप जिस बात की चर्चा कर रहे थे कि कर्मचारी विरोधी सरकार है, कर्मचारी विरोधी तो सरकार है, कर्मचारी विरोधी सरकार है, ये आप, आपने आरोप लगाया, लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा अभी चौदह महीने ही हुए हैं, किस कारण आप उस ओर बैठे हैं? ये कर्मचारी वर्ग ही है। जब आपने कर्मचारी वर्ग के जो है उनका जो उन अनदेखी करी, तभी आपको ये फल मिला। और, और आप याद रखिए इस बात को भी कि आज जो, आज जो प्रदर्शन, जो आज वह हड़ताल पर बैठे हैं हमारे युवा, ये आपका, इसका सबसे बड़ा कारण आप लोग हैं। सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में पाँच वर्ष में जो घोटाला हुआ, जिस तरह से, जिस तरह से पेपर बिके, आपके कार्यकाल में पेपर बेचे गए, और उन पेपर बेचने की वजह से जब माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में सरकार ने यह फैसला लिया और।